प्रेंस स्वागत आपका हमारे चलम है तो दोस्तो वर्क एंड टाइम की क्षिचनों की सीरीज को आगे बढ़ाते हुए आज हम क्षिचन देखते हैं जो अलग टाइप के होंगे तो दोस्तों इनको सोर करने की कोशिश करते हैं तो पहला सवाल है पी की आर तीन बंदे है मिल कितने दिनों में करेगा अब दोस्तों हमें करना क्या होगा पी क्यू आर इसमें क्या गटा देना है इसमें समय गटा देना है पी और क्यू तो इससे में क्या हो जाएगा इससे में मिल जाएगा कि आर उस काम को कितने दिनों में करेगा तो चले दोस्तों को सोल करने की कोश करते हैं क्या था दोस्तों क्षिश्चन में सबसे पहले उपर दिया गए था कि तीन मंदे पी प्लस Q प्लस R यह कितने दिनों में कर रहे है दोस्तों तो यह कर रहे है 20 दिनों में किसी काम को पूरा कर रहे है और फिर पुछा और देया गया था पी करता है उसे 40 दिनों में और क्यों कर रहा है 60 दिनों में तो मैं कह निकाना है तो उसी काम को और कितने दिनों में करेगा तो दोस्तों सब यह हमने क्या लिख दिया यहां पर लिख दिया यहां पर लिख दिया हम एफिसेंसी और यहां लिख देटे ओवराल वर्क क्यों होता है इनका और यहां लेते हैं और अवर्क होगा तो 20 40 60 यह किसके पाड़े में आते हैं 60 के पाड़े में नहीं आएंगे तो यह सब के नीचे लिख देता हूं यहां पर 120 और यह आर के नीचे भी 120 तो टोटल काम कितन है दोस्तों तो टोटल काम हो जाएगा 120 अब 120 को 20 से डिवाइड करेंगे तो कितनी बार जायेगा तो यह चायेगा 6 बार तो इन तीनों की कारे समता कितनी हो गई 6 120 में से 40 को डिवाइड करूँगा भाग देंगे तो उसे आजएगी P की कारी समता कितने बाढवाई गएगा 40, You are 120 और 60 को डिवाइड करूँगा तो कितने बाढवाई गएगा यह चाहेगा 2 राज यह क्या आगई दोस्तों इनकी कारी समता आगई इन 3ों को कितनी P की वाज गई तो इनकी तो हो गई 6 P की कितनी है 3 क्यूंख कि किद्नी कने हैं दो अब श्रम से और क्यूं को ढटा दोंगा तो इससे क्या हो जाएगा तो आर्ल जाएगी कार्य समतार चेले में से पांच जाएंगे कितना और उचाहिए ऑफ क्या दर दो पांच हुआ एक तो यह ढटंग दो दो यह योग 120 दिन में तो ये किस्चन का आंसर हो जाएगा कि आज इस काम को 120 दिन में पूरा करेगा आगे बढ़ते दोस्तों सवाल नंबर दूसरा देखते हैं इसमें पुछा दो बंदे हैं अमन और रमन काम को कितने दिनों में कर रहे हैं 30 दिनों में फिर रमन और अमन उसी काम को कर लेते हैं 36 दिनों में और अमन तथा अमन उसी कार्य को कर देते हैं 45 दिनों में तो दोस्तो अब बताईए कि तीनों मिलकर उस कारे को कितने दिन में करेगा अगर दोस्तो अमन रमन रमन मनन और मनन अमन को हम चोड़ दे तो यह कितने हो रहे है छे बार हो रहा है पर हमें करना क्या है तीन निकाला कि तीनों मिलकर कितने दिन में करेंगे तो चलिए दोस्तो इस question को भी solve करने की कोशिस करते हैं दोस्तो एक तो यह सवाल हो जाएगा फोर्मूले से फोर्मूले क्या हो जाएगा 2 into amand into ramand into manand फिर divide में क्या होएगा amand into ramand plus ramand into manand plus manand into amand अब इसमें हम इनकी value रख देंगे तो इसे तो एक question का answer हो जाएगा पर दोस्तो जैसे हम आपर गोना करेंगे तो calculation क्या बढ़ जाएगी इसलिए हम calculation को भी easy है रखे इसलिए हम उसको उसी टिक से solve करेंगे एक तो डोस्तो इस trick से हो जाएगा और अगला देखते है जो अपरने अहले सवाल को कर रहा था उसी trick से बन्दे कितने हैं दोस्तो तीन बंदे हैं तो पेले कौन-कोन मिलके या काम कर रहा है तो पेले कर रहा है अमन और रमन कितने दिन में कर रहे है तो वो दिया गया था 30 दिनों में फिर रमन प्लस मनन कितने दिनों में कर रहे है तो वो कर रहे थे 36 दिनों में फिर था दोस्तो मनन प्लस अमन ये कितने दिनों में करेंगे तो ये करेंगे 45 दिनों में उसी काम को अब क्या पूछे दोस्तों के तीनों मिलकर अमन, रमन और मनन ये तीनों मिलकर कितने दिनों में करेंगे तो सबसे पहले क्या करते हैं दोस्तों 30, 36 और 45 ये किसके पाड़े में आता है तो 90 के पाड़े में 36 नहीं आएगा पर 30 और 45 आता है तो 120 में भी नियाएगा तो दोस्तों या जाएगा 180 के पाड़े में 36 आता है 365 180 तो यह क्या हो जाएगा इनका LC हमी यहाँ पर भी लिख देदा हम इसके नीचे 180 इसके नीचे भी 180 और इसके नीचे भी 180 अब दोस्तों इनकी कारे समता निकालना है तो 180 में से 30 का भाग देंगे तो कितनी बार आएगा 6 ये 6 क्या आया अमन और रमन की कार्य सम्ता 180 में 36 का भाग देंगे तो कितनी बार आएगा 36 बंजे 180 तो ये 5 बार ये क्या आया रमन और मनन की कार्य सम्ता और 100C में से 45 को डिवाइड करेंगे तो 45 दूनी 90 और 90 दूनी 100C तो यह जाएगा चार बार यागे दोस्तों इनकी कार्य समता अब हमें निकालना क्या है अमन प्लस रमन प्लस बनन ये तीनों मिलकर इस कार्य को कितने दिन में करेंगे तो हमें क्या करना है दोस्तों पहले इसके निचे लिखे तो कार्य कितना है 180 कार्य दोस्तों उस कंडिशन में चेंज होगा जब कोई किसी कार्य को बीच में छोड़ कर जा रहा हो या बचावा कार्य किसी को दे रहा हो तो उस कंडिशन में कार्य चेंज होता है पर यहां तो क कार्य उतना ही है तो कार्य हम सभी के नीचे उतना ही लिखेंगे अब दोस्तों इनकी कार्य समता अगर मैं जोर दू तो छे पांच और चार यह कितना हो रहा है दोस्तों यह हो रहा है 15 पर दोस्तों 15 इनकी कार्य समता क्यों नहीं होगी क्योंकि यहां पर अगर मैं इनको जोर देता हूं छे पांच और चार को तो क्यार हो रहा है तो यहां पर अमन दो बार आएगे एक अमन या रहा है एक अमन या रहा है एक रमन या रहा है और एक मनन या रहा है और एक मनन या रहा है मतलब यह दोनों क्या हो रहा है दो दो बार डिवाइड हो रहे तीनों बंदे पर शाटब शाटब साथ को एक्सरशी में से डिवाइट करूंगा तो तो कितना है कि दोस्तोंने 18ajacks चैनल है तो यह जाएगा दोस्तों ट्वंटी फोर आजाएगा तो दोस्तों मिलकर उससी काम कु gwीदिन दिन में करेंगे तो चौici तिन उमें करेंगे एक टम्धित दोस्तों कि हम ने 15 डूर बार मनान और एडिय्ट करना इनको सिंगल बदल ना है तीनों को एक एक बार हों बदलना तो क्या दो का बाग दिदिया तब ये एक एक बार हो गए उसके बाद हमने जो LCM तो अवराल वर्क उसमें से डिवाइड कर दिया इनकी efficiency को तो इनका days आ जाएगा तो चले दोस्तों एसा एक सवाल और देखते है ताकि आपको पूरा समझ में आ जाएगा अब ये सवाल क्या है दोस्तों तो ये है विजय और साहिल मिलकर एक काम को 40 दिन में कर देते हैं और साहिल और रंजित मिलकर 48 दिनों में और रंजित और विजय मिलकर उसको 6 दिनों में कर रहे हैं तो फिर क्या पुछा, तीनों मिलकर कितने दिन में करेंगे, बंदे याद कर लेते, विजय, साहिल और रंजीर, 40, 48 और 60, ठीक है दोस्तों, तो बढ़ते हैं हम उसको सौल करनेगे, 40, 48 और 60, याद रखिएगा, सबसे पहले क्या था, विजय, प्लस, साहिल, ये करते, 40 दिनो में, फिर था दोस्तों, रंजीर, प्लस, विजय, ये था, 60 दिनों में, अब हमें पुछा क्या है, कि विजय, प्लस, साहिल, प्लस, रंजीर, ये तीनों मिलकर, इस काले को, कितने दिनों में करेंगे, तो दोस्तों, हमें क्या करना है, सबसे पहले, 40, 48 और 60, ये किसके मरलब 24, मरलब 24, तो 48, 240 के पाड़ा में आता है, तो 48, 25, 240, तो बिलकुल आता है, तो ओवराल वर्क कितना होगे, 240, उनको हम इन सभी के नीचे लिग दे थे, 240, 240, 240, और ये 240, तो दोस्तों, ये 240 क्यों हो जाएगा, जो हो जाएगा, ओवराल वर्क, अब 40 को डिवाइट कर दोस्तों, पिताएगा, छे चोका, 24, 48, 25, 240, और ये थे चोका, 24, तो ये 4 बार, ये क्यों होगे, दोस्तों, इनकी कारी सम्ता आगई, विचे और साहिल की कारी सम्ता कितनी आई, तो आगई 6, साहिल और रंजित की कारी सम्ता कितनी आगई, 5, और रंजित और विजे की कारी कार्य समता कितने सबसे पहले कार्य समता किनकी विजे शाहिल और׋ रंजीत जोड़ना यह तो क्या करेंगे हम इंको कर देंगे 2 से डिवाईड कितना जाएगा साहिल रंजीत और रंजीत विजेई की हो गई पर हमें निकालना क्या है सबसे पहले कारी समता किनकी विजे शाहिल और रंजीत की इनके एक एक बार ही जोड़ना है तो क्या करेंगे हम इनको कर देंगे 2 से डिवाइड कितना जाएगा 7.5 यह जाएगा 7.5 अब 240 को डिवाइड करूँगा कितना 7.5 से तो दोस्तों कितनी बार जाएगा 240 को 7.5 से अगर मुँ डिवाइड करूँ तो यह जाएगा 32 बार तो यह 32 दिन आ जाएगा हमारे किस्चन का आंसर कि विजे शाहिल और रंजीत मिलकर इसी कारीर को कितने दिनों में करेंगे 32 दिनों में दोस्तों इस ट्रिक से क्या हमें confusion नहीं रहता है हम systematic किस्चन को solve कर सकते हैं इसी ट्रिक की साइथ से दोस्तों हम SECCGL मेन के किस्चन को भी solve करेंगे अगर दोस्तों यह वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो के लाइक करें इसी की work and time की किस्चन की अगली सीरीज का वीडियो भी जल्द आएगा तो आप चैनल पर बन रहिएगा